हेलो एरिवन स्वागत अब सभी का ओलाइन स्टेडियों में आज की इस वीडियों हम बात करने वाले साइंस के नियू के बारे में यानि फ्रेंट्स बालोजी के कुछ क्वेसंस के बारे में हम लोग डिसकस करेंगे और यह हम लोग का सेकेंड पार्ट है इसे पहले मैं आपक जरुर देखिए तो चले फ्रेंट्स सुरु करते हैं तो फ्रेंड्स तो इस वीडियो का फ्रेंटके स्कीन पे क्या के रहे देखिए कालाजार जो होता है इसके कालाजार जोयर होता है यह Their Uniform के होता है जो काला जार जोर है यह किस टाइप का रोग में आता है तो यह परिजीवी से होता है यानि कह सकते हैं कि यह किस परिजीवी से होता है तो आपको याद रखना है कि लिस्मैन या डोनावानी परिजीवी से होता है तो याद रखेगा काला जार से जो परभावीत अं इन दोनों questions को आपको याद रखने है, direct questions पूछा जाता है, कि सोने की बिमारी जो थी वो किस परिजीवी से होता है, तो trypnosoma परिजीवी, killer friends इस questions से आपको इतने सारे points याद रखने है, बढ़ते हैं next questions की तरफ, और दीखे second questions हमारा क्या दिया गया, सुची 1 को सुची 2 के साथ सुमिलित करना है, और आपको बताना है किन में से सही कुट कौन सा होगा, तो चलिए A के करके देखते हैं, सबसे पहला यहाँ पर point यहाँ पर पॉइंट देखे हैं, कि RCNIC, RCNIC 74 का जो use कहा जाता है, किसलिए यह था, तो tumor के जो की पहचान करने में किया जाता है, तो first का C के साथ match होना चाहिए, तो first का third कहां पर मिल रहा है, तो यहाँ पर विल्कुल एक ही options है, तो जो कि C हमारा correct answer हो जाएगा, लेकिन हमारा तो मक्सर यही नहीं होता है, कि सिर्फ और सिर्फ answer को tick करना है, हमें सब के बारे में जानना होगा, तो चलिए ह देखते हैं, एक एक करके सारे points को, जैसे कि Cobalt 60, देखे friends, Cobalt 60 का जो पर्योग कहा था, वो Cancer के रूप में कहा जाता है, clear friends, यानि कह सकते हैं कि Cancer के उपचार के लिए यहाँ पर पर्योग कहाता है, Cobalt 60, clear, अगर third point देखे, third point में कहा देखे, iodine 131, तो iodine 131 का जो पर्योग कह देख रहे हैं, यह होता है, फिर्ट रक्त परिसंचन के तंत्रख्या अध्यान करने के लिए, यानि कि options B को टिक कर सकते हैं, D के साथ 2 को, तो यहाँ से अगर कोई भी एक direct भी पूछ ले तो आपको यह ध्यान रखना है, यह सारे points को, clear friends, तो options C ने आपने देखा कि right answer हो ज जगा, आपसे छोटी से एक request करूँगा friends, अगर आपको यह वीडियो पसंद है, तो please वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे, ठीक है friends, देखें next lesson क्या कह रहा है, लंबे समय तक उपवास रखने का सरवाधिक प्रभाव कि अंग पर पढ़ता है, तो कहने का मतलब यह हुआ कि सरवाधिक लंबे समय तक कोई वेक्ती जो अगर उपवास रखता है, तो सबसे ज़्यादा जो effect पढ़ता है, उसके ब्रिकक यानि की kidney पर पढ़ता है, option number D बिल्कु अराइटेंस होगा, गुर्देपर, ठीक है friends, kidney के बारे इम लोगों ने first part में काफी अच्छे से discuss किया होती है, तो nephron के नाम से जाना जाता है, इस points को भी आप याद रखेंगे, देखें next question क्या दिया गया, अगला प्रस्ट नमारा ये बनता है कि कौन से बीमारी सबसे कम संक्रामक है, यहां पर right answer को सबसे कम संक्रामक के रूप में अगर देखें तो पीलिया बिल्कुल correct answer हो उत्पन करने वाला सेल कौन सा है, काफी अच्छा प्रस्ट ने, देखें, रोग प्रतिकारकों को उत्पन करने वाला जो सेल होता है, कोसिका होता है, उसको हम लोग कहते हैं friends, क्या lymphocytes, option number B बिल्कुल correct answer हो जागा, lymphocytes का निर्मार कहां पर होता है, इसका निर्मार दिर्ग अस्ती में किया जाता है, ठीके friends, लसिका में जो मौझूद होता lymphocytes, रुगाड़ों को नस्ट कर संकरमर से मनुस्य को सुरक्षा प्रतान करता है, तो इस points को याद रखेंगे, clear, आगे बढ़ते हैं, next question क्या दियागे कि diastic enzyme का स्रोथ क्या है, जो diastic enzyme होता है, इसका स्रोथ क्या है, तो इसका right answer का option number जो कि A बिल्कुल correct है, लार करन्ती, ठीके friends, लार करन्ती, saliva कह सकते है, saliva gland, इसका right answer का option number A, यह क्या करता है कि starch का maltose और फिर जो की dextrose कह सकते है, dextrose में बदलता है, ठीके friends, यहाँ से एक छोटा सा आपको questions और बताता हूँ, यहाँ पी आप जो द ही अच्छा प्रसने, याद रखेंगे, next question क्या बनता है, कि mycoplasma की, mycoplasma, जिस रोग से संबंद है, वो निमलीखीत में से किस अव्यवो को प्रभावीत करता है, इसका right answer क्या होगा, इसका right answer options A, यानि कि स्वास संबंदी, कह सकते है friends, सबसे पहले तो आपको यह बता दू कि mycoplasma, जो आप यहां पर देख रहें, इसकी खोज किस ने की थी, हो सकता है, पेपर में देखने को मिल सकता है, तो mycoplasma की खोज Lewis Pasteur ने की थी, ठीक है friends, इससे क्या होता है, कि मनिस्थियों तथा साथ साथ जो जानवर होते हैं, उनमें pneumonia हो जाता है, ठीक है friends, pneumonia, pneumonia क्या होत जोड़ों में से किसका मेल बैठा है, यानि friends, यहां पर जो चार तरीके से मैच किया गया है, उनमें से सिर्फ और सिर्फ एक सही तरीके से मैच किया गया, और वो कौन सा है, तो हमें राइट एंसर को चूज करना, इसका correct answer का option number C, यानि की malaria, जो malaria होता है, इसके इलाज में chlor जो की दवा होती है, इसका use किया जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें इतना ही पर सिम इतनी रहना है, हमें देखना है कि गलत क्यूं है, आखिर option जो बाकी options दिएगे, वो गलत क्यूं है, तो देखे, यहां पर titanus जो होती है, BCG के साथ match क्या क्या है, यह ब बात करें, second option में कि राज यक्षमा, जिसको TV कहते हैं, tuber closest, तो tuber closest में friends क्या होता है कि BCG का टिका लगा जाता है, तो यहां पर देखे, इसके साथ यह match होना चाहता है और इसके साथ यह match होना चाहता, तो दोनों options एक दूसरे के साथ बद लाग गया, clear, BCG के बार में हम बहु बूरी सी धनकारी गर बात करें, तो BCG का full form क्या होता है, paper में देखने को मिलता है, कभी-कभी, तो bacillus calmate urine, ठीके friends, bacillus calmate urine, इस points को याद रखेंगे, अब बात करते हैं, एक questions यहां पर मैं और बता दू, देखे, titanus की अंतीम अवस्था को किस नाम से जानाता है, lockza, कभी का, vitamin C की कमी से होने वाले एक वीमारी है, तो यहां पर vitamin C होना चाहिए था, scurvic acid की कमी से, तो फिलास देख सकते हैं, option number C, यहां पर बिल्कुल correct हो जाता है, तो यहां पर हम लोगों ने जो भी points discussed किया था, उन सारे points को याद रखेंगा, बढ़ते हैं next questions की तरव, और देख की निल हरित सेवाल में नहीं पाया जाता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, यह बिल्कुल correct कह रहा है, ठीक है friends, मैं आपको बता दू, कि मार्ट्रो कॉंडिया जो होता है, जिवाडू और निल हरित सेवाल को छोड़कर, पौधे और जो प्राणियों की सजीव, जो कोशि नहीं होता है, zero होता है, direct questions पूछा जाता है, याद रखेगा, ठीक है, पहला point तो clear हो गया, second point देखेगे, क्या पूछता है, यहाँ पर यह बोले है कि इसमें उर्जा रसाइनिक, स्तीचिज उर्जा के रूप में संचीद रहता है, तो बिल्कुल correct इसमें कोई दिक्कत है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, और सारे questions को अपने अच्छे समझ में लिया होगा, ठीक है, अच्छा, equations और हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं, जैसे माइट्रो कॉन्डिया जो सब्द दिया गया था, वो किसके दौरा, माइट्रो कॉन्डिया जो, sorry, खोजा गया था, वो मिस्रित गरंती के तौर पर हम कहा सकते हैं कि हमारा अगनास है, यानि कि pencreas बिल्कुल correct है, यहाँ पर राइटेंसर को option number B, ठीक है friends, मिस्रित गरंती के तौर पर इसलिए कहा जा सकते हैं क्योंकि अगनासे जो होता है, वो अंतसरावी और बासरावी दोनों परकार के गरंत जो मैंने आपको कई बर बता है और वो enzyme कौन कौन से है, तो trypsin, lipids और amylase, इन तीनों नामों को याद रखेंगे, ठीक है, okay friends, next देखते हैं क्या कह रहा है, अगला प्रश्म यह कह रहा है कि गल्स हुआ, यानि कि mumps, English में कहते हैं, एक viral रोग है, जो कि Susan पैदा करता है, इ जैसे कि mumps के बारे में अगर बात करें, तो एक परकार का एक virus से होने वाला रोग है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और यह किस virus से होता है, तो इसका virus का नाम है mumps virus, खुद इसके नाम का ही virus होता है, mumps virus, और यह किसे परभावित करता है, तो इससे परभावित होता उपने देखा कि ! इसके लिए क्या क्या थै किए गया जाता है तरफ इस और इसधे क्या नाम कहा है term तरफ इस पॉइंट से आपको इतने सारे नॉलेज़ हो जाती है चलिए बढ़ते हैं next questions की तरफ और अगला question क्या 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 रहा है कि rheumatic हिर्दय रोक का इलास किसकी मदद से किया जाता है इस questions के राइट एंसरो का option number जो की A बिल्कुल correct answer हो जाएगा इस पिरीन की मदद से क्या जाता है options A correct हो जाता है next चोच नमरा क्या बनता है कि enzyme होते हैं देखे friends enzyme क्या होते हैं तो enzyme एक पर करके protein होते है option number B बिल्कुल correct answer हो जाएगा यहां से equations और मैं आपको बता दूँ सायद आपको पता हो कि enzyme की खोज करता किसे माना जाता है enzyme के खोज करता जर्मन बैग्यानिक फ्रेंट्स कुहने थे ठीक है मैं यहां पर लिग जाता हूँ कुहने इस points को भी आप याद रखेंगे को माना जाता है ठीक है friends आपके लिए एक छोटा सारे प्रस्ताव रखता हूँ अगर आप इसका third part देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का target like रखता हो 200 like इस वीडियो को 200 like आपको complete करना अगर आप इसका third part देखना चाहते हैं जैसे ही 200 like का target complete होगा मैं आपको third part provide करा दूँगा तो आगे बढ़ते हैं next question देखे क्या है कि निवन में से कौन सा लार्ग यानि कि sliwa का लाव नहीं है ठीक है friends यानि कि आपको बताने कि लार्ग का कौन सा इसमें लाव नहीं होता है तो देखे बात करते हैं सहीं उत्तर का इस questions का राइटेंस होगा option number B यानि इस में यह सरीर में RBC की वह क्या करते हैं लार्ग वज्य से हम लोग उसको आसाने से निगल पाते हैं ठीक, आपको यह पता होगा और यह मुक ता दातों को साफ रखता, यानि जो भी enzyme आते हैं, उनको nest करके हमारे मुक और दातों को साफ रखता है इसमें भी कोई दिक्क्त कहता है और यह होट्ट ह यहांबर जो कि बिल्कुल करेक्ट है यानि कि cellulose ठीक है फिल्कुल करेक्ट आंशर हो जाता है यह एक परकार की क्या होता है फ्रेंट की polysacryde होता है जो कि glucose का बना होता है इस चीज को याद रहिए ठीक है कौन तो cellulose के बारे बात कर रहे थे हैं हम लोगों कि यह एक परका इसका राइट एंसर का option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा एल्वुमीन ठीक है मैं आपको बता दू कि मुत्र में अल्वुमीन नहीं होता है लेकिन मुत्र में अगर मात्रा के बारे में अलग-अलग बात करें तो जैसे कि 95% तो जल होता है यह आपको पता होगा ठीक है 95% जल होता है 2% क्या होता है कि लवन के रूप में उपस्तित होता है अगर 2.6 के points के बारे में बात करें तो 2.6 जोता है वो यूरिया होता है ठीक है यूरिया और 0.3% करीब करें यह लग-भग में हम लोग लेकर चल रहा है ठीक है exact तो मैं नहीं कह सकता हूं कि 0.3% जोता वो मुल रोमो द्वारा जल किस प्रकेरिया से अवसूसित किया जाता है वह क्या कहलाता है इसका राइट इंसर का option number D यानि फ्रेंस परा सरण क्या होता है इस बीधी द्वारा पादपो में जो पादपो में मुल रोमो द्वारा जल का अवसूशन किया जाता है तो इसको कहते ह परा सरन, option number D correct हो जाता है, next question कहा है कि name liquid में से कौन malaria पैदा करता है, तो हम लोगों ने कई बार बात कहे है malaria के बारे में कि malaria जो होता है फ्रेंस एक proto-जोवा से होने वाला रोग होता है, और ये किस proto-जोवा से होता है, तो plage modium proto-जोवा से होता है, malaria सब्द का सबसे पहले पर proto-जोवा से होता है, तो इन दोनों चीज़ों में आप confused नहीं होंगे, याद रखेंगे, अगला point देखी कहा है कि भारत सरकार के परिवार एम कल्यार मंत्राले दौरा, बिभीन डोगों के अनमूलन वर्स निधारन में निमलिखी त्यूगमा पर विचार किजिए, यानि फ बात करें, इस के राइट असर का, देखेंगे, यहाँ पर बात करें कि काला जार के लिए तो 2017 बिल्कुल करेक्ट है कि 2017 तक इसका लग्छ रखा गया था कि खतम करना है, ठीक है, अगर second में देखें कि फाल एरिया कुछ रोग, तो यहाँ पर यह गलत है क्योंकि 2017 नहीं, 2018 थर्ड पॉइंट में क्या है, खसरा, खसरा देखें फ्रेंट, 2022 नहीं होना चाहता है, यहाँ पर 2020 होना चाहता, कि लिए और 6 रोग आपका बिल्कुल करेक्ट है कि 2025 तक इसका लग्छ रखा गया, यानि कि TV रोग को 2025 तक खतम करना है, तो 1 और यहाँ पर D, यानि कि फाला और जो कि चौथा बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए उप्सन नंबर हमारा B राइट अंसर हो जाता है, किलियर फ्रेंट्स आगे बढ़ते हैं, देखें, नेक्स्ट वेशन क्या दिया गया, अगला प्रश्म बनता है कि बायोप्सी संबंधित है, जो बायोप्सी होता है, वो क इससे संबंधित है तो इसका सीधा मतलब होता है, परिक्षाण के लिए उतको को सरीर से अलग करने से, ठीक है, फ्रेंस, ऑप्सन नंबर B, स्टोरी, ऑप्सन नंबर C, राइट होता है, यहां से एक क्वेशन यह बन सकता है कि उतको का अध्यान क्या कहलाता है, उतको का ब्रेधी किया जाता है याना कि एक विशेश तकनिक के मद्याम से इसमें एक मिट्टी का यूम्टी के बिना ही पौदे को ब्रेधी किया जाता है इसको कहा ज Congress ध़ें ऑर नेक्स्ट देखें क्या है कि epiphydes, यान्वी fortizz, अधी-padak चोता है, वैसे अस् Moris अस्थानों पर पया जते है जहां, क्या होता है, जहां पर वर्षा पूरे वर्ष होती है, विसको उस अस्थान पर epiphydes होते हैं, अब ये epiphydes होते क्या है, तो मैं आपको ये बता दू, यह वे पहुते होते हैं चुकि आसराय के लिए ब्रिक्षोप पर निर्फर रहते हैं लेकिन इनको हम लोग परीजिवी नहीं कह सकते हैं ठीक है आप इसकीन पर पिक्चर देख सकते हैं कि यह किस तरह से होते हैं बस पेड़ों पर निर्फर रहते हैं ठीक है आगे बढ़ते ह अगला प्रस्ट मनता है कि पत्तियों के दो मुख्यकारे क्या होते हैं तो पत्तियों के दो मुख्यकारे जो होते हैं वह होता है अगला क्या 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 रहा है कि निमलीखित में से कौन सा रोग नाइट्रेड संदूसित भोजन तथा जल के उपयोग से होता है अगर यही को बताय था कि पारा युक्त जल पीने से होता ठीक है फ्रेंस इस चीज को आप याद रखेंगे ठीक है one of the most important आप याद रखेंगे पारा युक्त जल पीने से होता तो फिलाल इस question का राइट नसर क्या था option number B ठीक है options B आप याद रखेंगे चले बढ़ते है next questions की तरफ और देखे friends next questions क्या कहे रहे चिलकोजा किस से प्राप्त होता है देखे friends सबसे प्राप्त आपको यह जानना हुआ कि चिलकोजा होता क्या आप इसकीन पर देखे चिलकोजा किस तरह से दिखता है ठीक है चिलकोजा जो होता है friends यह प्राप्त किया जाता है पाइनस से option number C बिल्कुल राइट एंस रोगा अगर questions यह पूछ ले कि इसका जो होता है वो scientific name क्या होता है यानि कि वनस पत्ती अगर नाम के बारे में बात करें तो इसका नाम होता है पाइनस जीराडियाना ठीक है फिन्स पाइनस जीराडियाना clear तो इस चीज को याद रखेंगे इस तरह से भी आप इस चीज को clear कर सकते है देखें next question क्या है कि दलहनी फसलो में कौन सा जीवाडू nitrogen इस्तरी करन करता है इस question का right answer option number B राइजोबियों और यह बहुत अच्छा प्रस्टन है कई बार एक्जामस में repeat भी हुआ है तो इस चीज को याद रखेंगे तो इसका right answer रोगा न्यूमेटा फोर्स मैंग्रो पादपो में ठीके फिंस मैंग्रो के जो पौधे होते वह किस तरह के छेत्रों में उपते हैं तो दल्दली छेत्रों में होते हैं और इनके जो जड़ होते हैं कि दल्दल होने के वज़ह से इनकी सास नहीं यानि कि जो RBC का कब्रिस्तान कहा गयाता है RBC का कब्रिस्तान जो होता है इसको हम लोग कहते हैं फ्रेंस जो की पलिया को स्प्लीन को option number C यहां पर बिल्कुल correct answer हो जागा हूं ठीक है इस points को याद रखेंगे RBC के बार में वहने कई बार discuss किया था अच्छा RBC एक questions में आप से पूछता देखें अगले questions क्या क्या रहा कि exo biology में निमलिकित में से किसका अध्यन किया जाता है तो exo biology का सीधा संबंद होता है friends की बाहगरव और अंत्रिक्ष में जीवन से संबंदित होता है ठीक है उसके बारे में अध्यन किया जाता है कि बाहगरव में another planet पे जो की जीवन है कि इस तरह के अंत्रिक्ष में स्पेस के बारे में सब अध्यन किया जाता है उसमें जीवन से संबंदित नेक्स रोचन क्या बनता है कि निमलिकित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है यानि यहाँ पे जो एक मैच किया गया है वो गलत तरीके से मैच किया हो आपको बताना कि कौन गलत है तो छलिए इसका राइड झीज ने से दीखते है दीख़िए फिन्स यहां पे 강ल के बारे मीश्री बारे में बcat करें तो टीफाय्ए नीष सणा इसमें भी क्रिस्टल वायलड के बारे में बारे में बात करें तो आज होता है बिल रुद्कूल करेक्ट निस्चेत्य के रूप में क्लोरोफॉर्म आता है उस पॉइंट्स को याद रखेंगे और इथर भी आता है तो वह भी आप याद रखेगा नेक्ट रूसन यह कह रहा है कि निम्रीखित में से कौन सा सुमिलीत नहीं है तो चलिए हम यह देखते हैं यहाँ पे कौन गलत तरीके से मैच क्या गया तो सबसे पहला पॉइंट्स क्या बनता है कि कोबाल सिक्स्टी तो सरीर के अंत्रक और वुद का उपचार यानि की सीधा तो यहाँ पे देखे स्वेत रखत का उपचार करने के लिए यह भी बिल्कुल करेक्ट है इसमें भी कोई दिक्कत नहीं लेकिन यहाँ पे गलत क्या गया आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि गोल्ड वन नाइंटी एड जो था रेटीना से इसका मतलब नहीं था रेटीना उसर्जन करता है तो ज्यास टम्लगन ऊपर में बाद केया था कि उबाद सिक्टी विकर्ण से कितसा कैंसर को उसार करने के लिए किया जाता है तो इसमें जो केरन को पिर पहाथ इंप्रनेंट है याद रखेंगे और मैं आपको बता था अगर पूठ़ लेकि आनध है थैक है और A से alpha, alpha किरन की जो अनचमता होती है सबसे अधिक होती है लेकिन वेदन चमता सबसे अधिक गामा किरन की होती है के लिए आगे बढ़ते हैं देखें next question क्या है कि निमलिकित में से कौन सा पादप हर्मोन वीजो के मुख्य भूमी का निमा आता है इस questions का राइटेंस और को option number D यानि फ्रेंस S abcicic acid जिसको sort में कभी कभी direct भी sort में लिख करके देता है ABA ठीक है ABA यानि कि abcicic acid के नाम को कोई sort में ABA लेकर के दे देता है clear अगर बात के reference इसकी खोज कभी थी इसकी खोज की थी 1961 से 1965 तक माना जाता है सबसे पहले इसने खोज किसके क्या द्वारा किया गया था तो कार्ण्स और eddy कोट के द्वारा किया था लेकिन बाद में इसको जुकि बेरिंग ने भी इसको खोज किया था ऐसा माना जाता ठीक है पढ़ने को आपको मिल सकता है अगर हम बात करे फ्रेंस यह क्या करता है एक परकार का विकल्प का चुनाव करें ठीक है तो देखें अगर यहां पर सारे पॉंट्स को एक एक करके डिस्कस करें तो पहला पॉंट्स में क्या कह रहा है कि इंसुलीन इंसुलीन रख्त सरकरा का नियंतरन कर्था बिल्कुल करेक्ट है इसमें कोई दिक्कत नहीं और इंसुलीन से आपके बिल्कुल करेक्ट हो जाता है साही करें तो देखें यहाँ पर हम लोगों ने 35 ने बालो जी कि वह हम लोगों ने कभर किया और यह हमारा सेकेंड पार्ट कॉम्पूट हुआ तो जैसे कि मैंने आपको बताया अगर आप 3rd part देखना चाहते तो इस वीडियो का target like जो है उस 200 like को आपको complete करना है और जैसे ही आपको 200 like को complete करते हो इसका 3rd part आपको देखने को मिल सकता है तो फिलाल अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों को साथ भी share करें और हाँ फ्रेंड इसका PDF आपको ट्रेग्राम ग्रूप पे मिल जागा जिसमें आपको 1st और 2nd दोनों पार्ट के questions एक साथ मैच किएगे ठीक है तो हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग, कीप वाचिंग, कीप लर्निंग, हव अगुड़ देव